Hello everyone, welcome to our channel Pwn Physics. आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे सीरीज Resonance Circuit या Tuning Circuit के बारे में। तो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हमें पता होना चाहिए रेजोनेंस के बारे में। तो रेजोनेंस क्या होता है? जहाँ पर भी हमें ऑसिलेशंस या वाइब्रेशंस देखने को मिलते हैं, ये फिनोमेना देखने को मिलते हैं, वहाँ पर हमें रेजोनेंस देखने को मिल सकता है। जैसे मान लीजिए आप कोई जो है वो स्विंग, स्विंग कर रहा है, टू एंड फ्रो मोशन वहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, तो जो जिस फ्रीक्वेंसी से कोई भी स्विंग कर रहा है, झूला, झूला झूल रहा है अपनी फ्रीक्वेंसी के साथ, उस फ्रीक्वेंसी को हम नाम देते हैं नेचुरल फ्रीक्वेंसी का। ये दो टर्म मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा, ये आपने याद रखनी, एक नेचुरल फ्रीक्वेंसी और एक एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी या सोर्स फ्रीक्वेंसी। तो वो जो झूला झूलने वाला है वो अपनी फ्रीक्वेंसी के साथ, मतलब उस झूले की अपनी खुद की जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी है उसके साथ वो झूल रहा है। अब मान लीजिए कोई एक्सटर्नल, कोई एजेंट, एक्सटर्नल सोर्स झूला देने लग गया। मान लीजिए आप, आप झूल रहे थे और आपको कोई और जो है आपका भाई बहन या जो भी कोई है वो आपको झूला देने लग गया। तो जैसे जैसे वो आपको झूला देगा, जिस डायरेक्शन में आप जा रहे हो उसी डायरेक्शन में अगर वो आपको भी आपको धक्का दे रहा है, तो क्या होगा उस टाइम पे आपका जो एम्पलीट्यूड जो है, जो आप पहले जो आप हाइट जो कवर कर रहे थे, वो हाइट का जो एम्पलीट्यूड जो है वो बढ़ जाएगा। पहले आप इतनी दूर तक जा रहे थे, जब आप खुद जब स्विंग कर रहे थे, झूल रहे थे, जब आपको कोई दूसरा धक्का देने लगा उसी डायरेक्शन के अंदर, तो आप ज़्यादा हाइट जो है वो ट्रैवल करने लगे। क्यों करने लग गए? Due to resonance. हम वहाँ पे क्या कहेंगे, वहाँ पर रेजोनेंस फिनोमेना हो गया है, रेजोनेंस हो गया, resonance have been occurred. Resonance का क्या मतलब है? जिस टाइम पे नेचुरल फ्रीक्वेंसी और एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी या सोर्स फ्रीक्वेंसी दोनों इक्वल हो जाती है, उस टाइम पे हम बोलते हैं रेजोनेंस अकर, रेजोनेंस वहाँ पर हो गया है। नेचुरल फ्रीक्वेंसी मतलब सोर्स की खुद की फ्रीक्वेंसी, जो झूले की जो खुद की जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी थी वो नेचुरल फ्रीक्वेंसी है, खुद की जो फ्रीक्वेंसी है। बाहर एक्सटर्नल एजेंट से ने, एजेंट ने जिस टाइम पे उसको फ्रीक्वेंसी दी वो आपके पास एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी है। ओके, तो जिस टाइम पे नेचुरल फ्रीक्वेंसी और एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी दोनों मैच कर जाती है, दोनों इक्वल हो जाती है, उस टाइम पे हम नाम देते हैं, उस फिनोमेना को हम नाम देते हैं रेजोनेंस का। अब बहुत बार कंफ्यूजन ये रहता है माइंड के अंदर कि जब भी रेजोनेंस का नाम आता है तो माइंड में हमेशा एम्पलीट्यूड इंक्रीज होने की ही बात जो है सेट रहती है। ऐसा नहीं है। रेजोनेंस पे आपको एम्पलीट्यूड मैक्सिमम भी देखने को मिल सकता है और एम्पलीट्यूड जीरो भी देखने को मिल सकता है। मान लीजिए जो स्विंग जो आप जो, जो झूला जो झूल रहा है वो ऐसे झूल रहा है, ठीक है, आप भी इसी डायरेक्शन में उसको झुला रहे हैं, तो उस टाइम पे क्या होगा, एम्पलीट्यूड have been, uh, increased, उस टाइम पे एम्पलीट्यूड बढ़ जाएगा, आप ज़्यादा दूर तक जाओगे। लेकिन मान लीजिए आप ऐसे जा रहे हो, आप ऐसे जा रहे हो और इधर की साइड से इस साइड से आप ऐसे आ रहे हो और इस जितनी फ्रीक्वेंसी से आप इधर की साइड जा रहे हो उतनी फ्रीक्वेंसी से आपने, आपको किसी ने इधर की साइड धक्का दे दिया, तो उस टाइम पे एम्पलीट्यूड क्या होगा, जीरो। आप ऐसे जा रहे थे, आप ऐसे जा रहे थे, यहाँ पर एक्सटर्नल एजेंट था, एक्सटर्नल सोर्स था, उसने आपको क्या किया, जितनी फ्रीक्वेंसी से आप इधर जा रहे थे उतनी फ्रीक्वेंसी से आपको अपोजिट डायरेक्शन में धक्का दे दिया। जिस डायरेक्शन में आप जा रहे थे उस डायरेक्शन में नहीं लेके गया, जिस डायरेक्शन में आप जा रहे थे उसके अगेंस्ट डायरेक्शन में लेके गया, आपका एम्पलीट्यूड जीरो, आपका मैग्नीट्यूड जीरो, आप वहाँ पर रेस्ट पोजीशन में आ जाओगे। तो रेजोनेंस फिनोमेना के अंदर आपको दोनों चीज़ें देखने को मिलती है, मैक्सिमम वैल्यू भी, मिनिमम वैल्यू भी। तो माइंड में सिर्फ और सिर्फ मैक्सिमम एम्पलीट्यूड को सेट करके मत चलना, मिनिमम जीरो वैल्यू भी आपको देखने को मिल सकती है। तो ये तो बात हुई थोड़ी सी रेजोनेंस की। अब हमें जो स्टडी करना है वो हमें स्टडी कर रहा है यहाँ पर Resonance Circuit के बारे में, सीरीज Resonance Circuit या Tuning Circuit के बारे में। देखिए हमारे पास क्या होता है, जो हमने एलसीआर सर्किट जो स्टडी किया था सीरीज के अंदर, एलसीआर मतलब इंडक्टर कैपेसिटर रजिस्टर जो आपने सीरीज में लगा रखे थे A C सोर्स के साथ, तो वहाँ पर हमें क्या है, हम इस सर्किट को Tuning Circuit का भी नाम देते हैं। इस सर्किट के अंदर आपको रेजोनेंस फिनोमेना देखने को मिल सकता है। इसी फिनोमेना की वजह से जो आप एफएम जो आप सुन रहे हो, जो भी आप जिस भी जैसे रेडियो मिर्ची सुन रहे हो या बिग एफएम सुन रहे हो, 98.3, 92.5 जो भी है, वो due to this resonance, resonance की वजह से, due to series resonance circuit, वहाँ पर आपको रेजोनेंस फिनोमेना देखने को मिलता है। आप डीडी नेशनल देख रहे हो, डीडी न्यूज़ देख रहे हो, जो भी आप अपना फेवरेट चैनल देख रहे हो, जो भी चैनल देख रहे हो, ड्यू टू रेजोनेंस। वहाँ पर होता क्या है, जो आपके पास जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी जो है और एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी जो है वो वहाँ पर मैच हो जाती है और वहाँ पर आपको फ्रीक्वेंसी का वहाँ पर एम्पलीट्यूड जो मैक्सिमम हो जाता है, करंट जो आपको मैक्सिमम देखने को मिलता है, और उस टाइम पे resonance have been occur, resonance वहाँ पर अकर होता है और वहाँ पर आपको सिग्नल जो है वो फ्रीक्वेंसी जो मैच हो जाती है, जिसकी वजह से आप ये एफएम जो है जो भी आप सुन रहे हो सुन पाते हो, टीवी में जो भी चैनल आप देख रहे हो देख पाते हो। वो बाद में डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे, पहले थोड़ा सा आइडिया मैं आपको दे रहा हूँ इसके अंदर। ऐसे ही क्या होता है, जो ये हम बात करें सीरीज Resonance Circuit के अंदर, अगर आप पैरेलल Resonance Circuit में अगर आप लेकर के चलते हो, अगर आप इंडक्टर और कैपेसिटर को अगर पैरेलल में लगा दोगे, पैरेलल में लगा दोगे उस टाइम पे अगर रेजोनेंस हो गया, फ्रीक्वेंसी मैच हो गई एक्सटर्नल, एक्सटर्नल सोर्स की और, आ, उस जो आपके पास जो सोर्स है नेचुरल सोर्स है, उन दोनों की अगर फ्रीक्वेंसी मैच हो गई उस टाइम पे करंट जीरो हो जाएगा। देखिए फिर से ध्यान सुनिए, मैं आपको कह रहा हूँ रेजोनेंस का मतलब सिर्फ और सिर्फ मैक्सिमम नहीं होता है, मैक्सिमम मिनिमम दोनों होता है। सीरीज Resonance Circuit के अंदर जब रेजोनेंस फिनोमेना होगा उस टाइम पे करंट मैक्सिमम वैल्यू देगा आपको, करंट की वैल्यू मैक्सिमम देखने को मिलेगी। But in parallel resonance circuit, parallel resonance circuit के अंदर आपको करंट की वैल्यू जीरो देखने को मिलेगी, मिनिमम देखने को मिलेगी अगर वहाँ पर रेजोनेंस, रेजोनेंस फिनोमेना हो गया तो। तो अब जो हम डिस्कस करेंगे सबसे पहले सीरीज Resonance Circuit के बारे में डिस्कस करेंगे डिटेल के अंदर। पैरेलल Resonance Circuit जो है वो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर स्टडी करेंगे। अभी हम सीरीज Resonance Circuit के बारे में और उसके एडवांटेज के बारे में और variation of impedance in series resonance circuit. तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसमें क्या कुछ होता है क्या नहीं होता है ये सब चीज़ें।
तो देखिए हम सीरीज एलसीआर सर्किट के बारे में अच्छे से डिटेल में स्टडी कर चुके हैं। तो यहाँ पर जो हम वोल्टेज की जो सप्लाई देते हैं that is equal to V is equal to V naught sine omega t. I जो हमारे पास आता है I naught sine omega t plus phi, जो भी आपके पास फाई जो है जितना भी हमारे पास आता है, और, अ, इम्पीडेंस जो हमारे पास आता है, इम्पीडेंस आपके पास कितना होता है, that is equal to R square plus X C minus X L the whole square और इस सारे का अंडर the root. और एक्स एल यहाँ पर क्या होता है आपके पास, ओमेगा एल या two pi nu L. X C यहाँ पर क्या होता है, वन बाई ओमेगा सी या one by two pi nu C. Okay, where nu is the natural frequency, C is the capacitance of the capacitor, L is the inductance of the inductor and R is the resistance of the resistor. Okay, ये यहाँ पर दिखाए हुए भी हैं। तो अब देखिए यहाँ पर क्या होता है, जरा ध्यान से समझिए इस चीज़ को। सीरीज Resonance Circuit का मतलब क्या है, मतलब आपने रेजिस्टर, इंडक्टर और कैपेसिटर को सीरीज में लगा रखा है, उस टाइम पे आपको रेजोनेंस फिनोमेना देखने को मिलेगा। वहाँ पर आपको करंट की वैल्यू मैक्सिमम देखने को मिलेगी किसी फ्रीक्वेंसी के ऊपर, किसी फ्रीक्वेंसी के ऊपर जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी जो है उस फ्रीक्वेंसी के साथ अगर आपकी एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी मैच हो जाएगी तो वहाँ पर आपको रेजोनेंस फिनोमेना देखने को मिलेगा। उस फ्रीक्वेंसी को हम नाम देते हैं रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी या resonant frequency of the circuit. देखिए कैसे, स्टार्टिंग में आपने कोई भी सप्लाई नहीं दी है, स्टार्टिंग में आपने कोई भी सप्लाई नहीं दी है, यहाँ पर ऐसी सप्लाई है ही नहीं, तो स्टार्टिंग में आपने कोई सप्लाई नहीं दी है, कोई सप्लाई नहीं है मतलब अल्टरनेटिंग कोई सप्लाई नहीं है, मतलब frequency zero, frequency zero hertz, कोई फ्रीक्वेंसी नहीं है, आपने कोई सप्लाई नहीं दी है। तो फ्रीक्वेंसी का मतलब आपके पास पर यूनिट टाइम जो हमारे पास होता है वो आपके पास फ्रीक्वेंसी होती है, तो स्टार्टिंग में आपने कोई सप्लाई नहीं दी है तो फ्रीक्वेंसी जीरो हर्ट्ज। अब क्या कीजिए, धीरे धीरे सप्लाई को इंक्रीज कीजिए, धीरे धीरे सप्लाई को इंक्रीज कीजिए, जैसे one hertz, two hertz, three hertz, जैसे हमारे घरों में जो सप्लाई आ रही है fifty hertz nearly equal to fifty hertz की आ रही है, तो अभी समझने के लिए हम बता रहे हैं, धीरे धीरे जैसे जैसे आप सप्लाई को इंक्रीज करोगे, इंक्रीज करोगे, इंक्रीज करोगे, एक वैल्यू ऐसी आएगी, एक वैल्यू ऐसी आएगी कि यहाँ पर इस सर्किट की जो फ्रीक्वेंसी है, जिसको हम नाम देते हैं नेचुरल फ्रीक्वेंसी, इस सर्किट की जो फ्रीक्वेंसी है that is called natural frequency. और बाहर से जो हम फ्रीक्वेंसी दे रहे हैं, बाहर से जो हम फ्रीक्वेंसी दे रहे हैं, हम दे रहे हैं, हम एक्सटर्नल एजेंट है, इस फ्रीक्वेंसी को हम नाम देते हैं एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी, एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी। एक फ्रीक्वेंसी ऐसी आएगी, ये तो अभी तो हम समझने के लिए ले रहे हैं, बाद में वो फ्रीक्वेंसी होगी कितनी वो डायरेक्ट फॉर्मूला भी हम आपको बता देंगे। एक फ्रीक्वेंसी ऐसी आएगी जिस फ्रीक्वेंसी के ऊपर नेचुरल फ्रीक्वेंसी और एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी दोनों इक्वल हो जाएगी।
Natural frequency and external frequency both are equal. उस फ्रीक्वेंसी को हम नाम देते हैं रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी का, और more specially you can call it series resonance frequency. Series के अंदर हमें, सीरीज सर्किट के अंदर हमें देखने को मिलता है, मतलब वहां पर रेजोनेंस हो गया, वहां पर ट्यूनिंग ट्यूनिंग हो गई, वहां पर रेजोनेंस फिनोमेना हो गया, तो उस फ्रीक्वेंसी को हम नाम देते हैं रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी का। होता क्या है उसके अंदर, वो फ्रीक्वेंसी होती कितनी है? देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं, जो भी आपके पास रजिस्टर है, इंडक्टर है, कैपेसिटर सीरीज में लगाते हैं, उस टाइम पे जो हमारे पास जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी जो होती है उसका जो फॉर्मूला जो हमने लास्ट वीडियो के अंदर जो डिस्कस किया था, frequency of oscillation of the circuit, LC oscillation के अंदर, तो हमारे पास जो फ्रीक्वेंसी का जो फॉर्मूला जो आया था that is equal to nu is equal to one upon two pi under the root of L by C, या अगर मैं एंगुलर फ्रीक्वेंसी के टर्म में लिखता हूँ तो one upon under the root of L C, where L is the inductance of the inductor, C is the capacitance of the capacitor. यही फ्रीक्वेंसी होती है नेचुरल फ्रीक्वेंसी। जो यह हमारे पास सर्किट है, इस सर्किट की जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी जो है, इसी फ्रीक्वेंसी को हम नाम देते हैं नेचुरल फ्रीक्वेंसी का। फॉर एग्जाम्पल आपने मान लीजिए यहां पर, देखिए इसको ध्यान से, ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला आपके पास है, one upon two pi under the root of L C, या in term of angular frequency one upon under the root of L C. देखिए मान लीजिए, अब ये तो हमने बताया कि धीरे धीरे सप्लाई को बढ़ाइए बढ़ाइए बढ़ाइए। अब मान लीजिए आपको सीधा सीधा मैं कहता हूं कि कितनी फ्रीक्वेंसी पे रेजोनेंस फिनोमेना हमें देखने को मिलेगा, तो यहां से क्या है, ये फॉर्मूला यूज कीजिए। मान लीजिए आपने सर्किट ले रखा है, सर्किट के अंदर फॉर एग्जांपल आपने वन मिली हेनरी का जो है वो इंडक्टेंस लगा रखा, इंडक्टर जो है वो वन मिली हेनरी का है, ओके, इंडक्टर का इंडक्टेंस वन मिली हेनरी, और जो कैपेसिटर है उसका कैपेसिटेंस जो है वो ट्वेंटी माइक्रोफैराड है। तो आप सर्किट की नेचुरल फ्रीक्वेंसी निकाल सकते हैं डायरेक्ट वैल्यू यूज करके। अगर एंगुलर फ्रीक्वेंसी निकालना चाहो तो ये फॉर्मूला, नेचुरल फ्रीक्वेंसी निकालना चाहो तो one upon two pi under the root of L C, one milli henry मतलब ten raise to power minus three henry, twenty microfarad मतलब twenty into ten raise to power minus six farad. इसको सोल्व करने के बाद आपके पास जो भी वैल्यू आती है, जो भी मतलब मैंने मान लिया कुछ भी आ गई, ट्वेंटी हर्ट्ज, सिक्सटी हर्ट्ज, जितनी भी आ गई, ट्वेंटी पॉइंट थ्री हर्ट्ज, ये मान लीजिए ये आ गई, गलत मिलेगी, मैंने ऐसे लिख दिया रैंडमली। तो ये जो फ्रीक्वेंसी है ये सोर्स की नेचुरल फ्रीक्वेंसी, सॉरी सर्किट की नेचुरल फ्रीक्वेंसी है ये। अगर आप यहाँ पर इनकी जगह अदर इंडक्टर और दूसरा कैपेसिटर यूज करते जिसका कैपेसिटेंस, कैपेसिटर, कैपेसिटेंस और इंडक्टेंस अलग होता तो उसकी नेचुरल फ्रीक्वेंसी अलग हो जाती। अलग अलग सर्किट के लिए ये फ्रीक्वेंसी अलग अलग होती है। तो यहाँ पर अगर आप बाहर से, यहाँ से जो आपने सप्लाई दी है अगर उसकी वैल्यू 20.3 हर्ट्ज है, 20.3 हर्ट्ज है, then resonance have been occurred. उस टाइम पे क्या होता है, रेजोनेंस फिनोमेना हो जाता है। उस टाइम पे आपको इस सर्किट में मैक्सिमम वैल्यू देखने को मिलेगी, इससे ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगी, इसी फ्रीक्वेंसी पे देखने को मिलेगी मैक्सिमम वैल्यू ऑफ करंट। कैसे देखिए, अब इसको समझिए।
देखिए हमारे पास जो इंपिडेंस का जो फॉर्मूला जो है वो क्या है आपके पास, R square plus XL minus X C the whole square, इस सारे का under the root. Maximum value of current की अगर मैं बात करता हूं तो आपके पास किसके इक्वल होती है, maximum value of voltage divided by impedance. LCR circuit है तो हम यहाँ पर इंपिडेंस मतलब टोटल रेजिस्टेंस लेकर के चलेंगे, that is equal to V naught divided by R square plus XL minus X C the whole square. अब मैं आपसे ये पूछता हूं, यहाँ पर दोनों ही फिनोमेना आपको देखने को मिल जाएंगे, वेरिएशन ऑफ जेड, जेड भी कैसे वेरी करता है ये वाला भी, और करंट जो है वो भी कैसे वेरी करता है। ओके, अब मैं आपसे ये पूछता हूं, मुझे ये बता दीजिए सर्किट के अंदर मैक्सिमम वैल्यू करंट की कब देखने को मिल सकती है। देखिए आप क्या कहेंगे, सर्किट के अंदर जो मैक्सिमम वैल्यू देखने को मिल सकती है हमें वो देखने को मिल सकती है जिस टाइम पे रेजिस्टेंस जो है मतलब इसका इंपिडेंस जो है वो जीरो, उस टाइम पे आपको इनफाइनाइट करंट देखने को मिलेगा। अब मैं आपको कहता हूँ कि सर्किट में आपने रजिस्टर भी रखना है, इंडक्टर भी रखना है, कैपेसिटर भी रखना है। रजिस्टर रखोगे तो उसका कुछ रेजिस्टेंस भी मिलेगा, इंडक्टर रखोगे तो उसका कुछ इंडक्टेंस भी मिलेगा, कैपेसिटर रखोगे तो उसका कुछ कैपेसिटेंस भी मिलेगा। इस केस में बताइए, इस केस में बताइए कि आपको करंट की मैक्सिमम वैल्यू कहाँ, कब और कैसे देखने को मिलेगी। तो देखिए कब देखने को मिलेगी, जिस टाइम पे, जरा ध्यान से देखिए इसके अंदर मैक्सिमम वैल्यू आपको करंट तब देखने को मिल सकती है जब सर्किट के अंदर इंपिडेंस जो है वो मिनिमम से मिनिमम हो। अब तो मिनिमम ही ले सकते हैं क्योंकि ये तो आपको लेके चलने पड़ेंगे, मैंने कहा है ये तो होने ही होने चाहिए। अगर ये होंगे तो ये वैल्यू जब मिनिमम से मिनिमम होगी, इंपिडेंस की वैल्यू जब मिनिमम होगी उस टाइम पे हमें मैक्सिमम करंट देखने को मिल सकता है, तभी देखने को मिल सकता है। अब रजिस्टर भी रखना है, कैपेसिटर भी रखना है, इंडक्टर भी रखना है, तो मिनिमम कैसे करें, जरा इसको देखिए जरा ध्यान से। अगर ये फैक्टर एनी how zero हो जाए, X C minus XL the whole square, X C minus XL the whole square या simple X C minus XL अगर जीरो हो जाए, ये फैक्टर अगर जीरो हो जाए तो सर्किट के अंदर सिर्फ और सिर्फ जो इंपिडेंस जो बचेगा, टोटल रेजिस्टेंस जो बचेगा सर्किट का, वो कितना होगा, सीधा सीधा रेजिस्टेंस ऑफ the resistor के इक्वल रह जाएगा। इन दोनों का रोल खत्म, इंडक्टर का इंडक्टेंस और इंडक्टर का इंडक्टिव रिएक्टेंस और कैपेसिटर का कैपेसिटेटिव रिएक्टेंस दोनों खत्म, इन दोनों का रेजिस्टेंस खत्म, सिर्फ और सिर्फ रेजिस्टर का रेजिस्टेंस बच जाएगा। इन दोनों का तो खत्म हो गया। अगर ये एनी how, अगर ये फैक्टर जीरो हो जाए तो ये जीरो कब होगा, ये जीरो कब होगा, जिस टाइम पे X C minus XL is equal to zero, that means X C is equal to XL.
ये जीरो कब होगा? जब इस इंडक्टर का इंडक्टिव रिएक्टेंस और इस कैपेसिटर का कैपेसिटेटिव रिएक्टेंस दोनों इक्वल होंगे तब। इक्वल कब देखने को मिलेंगे? जब, सॉरी, जीरो कब देखने को मिलेगा? जब ये दोनों इक्वल होंगे। इक्वल होने का क्या मतलब है? अगर ये दोनों इक्वल हो गए, अगर मैं यहाँ पर एक्सी की जगह एक्सएल लिख दूं या एक्सएल की जगह एक्सी लिख दूं, दोनों इक्वल, क्या बचेगा आपके पास? XC minus XC zero, XL minus XL zero. सिर्फ और सिर्फ आपके पास जो जेड की जो वैल्यू बचेगी वो कितनी बचेगी? आर स्क्वायर, इसका under the root, that means impedance is equal to R. ये हम वेरिएशन भी स्टडी कर रहे हैं इंपिडेंस के अंदर, दोनों चीज़ें हम साथ साथ साइमल्टेनियसली लेकर के चल रहे हैं। उस टाइम पे जो आपको करंट की वैल्यू देखने को मिलेगी वो मैक्सिमम वैल्यू देखने को मिलेगी। कितनी वैल्यू देखने को मिलेगी? That is equal to V naught by R. सिर्फ और सिर्फ रेजिस्टेंस बच गया रेजिस्टर का, इनका रोल खत्म, इनके रेजिस्टेंस का रोल खत्म, एल और सी का, सॉरी इंडक्टर और कैपेसिटर का। ओके, तो अब वहां पर आपको मैक्सिमम वैल्यू देखने को मिलेगी करंट की। अब ये तो बात हो गई यहाँ तक कि इन टर्म ऑफ रेजिस्टेंस। अब हम बात कर रहे हैं फ्रीक्वेंसी के टर्म में कि जो वो फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट कर लीजिए जिस फ्रीक्वेंसी के ऊपर ये दोनों वैल्यू आपको इक्वल मिलेगी, या हम कहें जिस फ्रीक्वेंसी के ऊपर, देखिए कितने भी टाइप से आप इस क्वेश्चन को पूछ सक, आपसे इस क्वेश्चन को कितने भी टाइप से पूछा जा सकता है कि किस फ्रीक्वेंसी के ऊपर ये दोनों वैल्यू आपको इक्वल मिलेगी, या किस फ्रीक्वेंसी के ऊपर आपको इस सर्किट का इंपिडेंस जो है वो मिनिमम से मिनिमम देखने को मिलेगा, या किस फ्रीक्वेंसी के ऊपर करंट की वैल्यू आपको सीरीज सर्किट के अंदर मैक्सिमम देखने को मिलेगी। तो वो अब हम फ्रीक्वेंसी यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं। एक्सी किसके इक्वल आपके पास, इसको मैं लिख लूँ XL is equal to XC, X is equal to XL. XL किसके इक्वल आपके पास, that is equal to omega L. XC किसके इक्वल होता है, that is equal to omega C. तो ओमेगा को इधर ले आइए, that is equal to omega square is equal to one by L C, जो मैंने लिखा था पहले ही। तो अब यहाँ पर आपके पास ओमेगा कितना हो जाएगा, one by under the root of L C. ये हमारे पास आ जाती है इस सर्किट की, सीरीज सर्किट की एंगुलर फ्रीक्वेंसी। अब अगर मैं बात करता हूँ नेचुरल फ्रीक्वेंसी की, तो नेचुरल फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी आपके पास? नेचुरल फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करने के लिए ओमेगा हमारे पास क्या होता है, टू पाई न्यू। इसको मैं किसके इक्वल लिख सकता हूँ, one by under the root of L C. तो आपके पास नेचुरल फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी, two pi under the root of L C. ये है हमारे पास इस सीरीज सर्किट की natural frequency. One divided by two into pi, pi is three point one four, under the root of L into C. L is the inductance of the inductor and C is the capacitance of the capacitor. ये वैल्यू पुट कीजिए, सोल्व कीजिए, जो भी आपके पास वैल्यू आएगी वो हमारे पास इसकी नेचुरल फ्रीक्वेंसी आ जाएगी। सीरीज सर्किट की, सीरीज एलसीआर सर्किट की नेचुरल फ्रीक्वेंसी आ जाएगी। अगर यही फ्रीक्वेंसी जो इस सर्किट की जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी है, इतनी फ्रीक्वेंसी की सप्लाई अगर आपने बाहर से दे दी, इतनी फ्रीक्वेंसी की सप्लाई अगर हमने यहाँ से दे दी, उस टाइम पे आपको रेजोनेंस फिनोमेना देखने को मिलेगा। उस टाइम पे ये सर्किट जो है सीरीज Resonance Circuit बन जाएगा, Tuning Circuit बन जाएगा और उस केस में आपको करंट की वैल्यू मैक्सिमम देखने को मिलेगी। कितनी देखने को मिलेगी? इतनी देखने को मिलेगी, मैक्सिमम वैल्यू आपको देखने को मिलेगी। ओके, ये है हमारे पास सीरीज Resonance Circuit. तो ये अब देखिए कैसे देखने को मिलती है। अगर मैं इसको थोड़ा सा फ्रीक्वेंसी और करंट को अगर मैं ग्राफिकल फॉर्म में रिप्रेजेंट करना चाहूँ तो देखिए कैसे रिप्रेजेंट कर सकता हूँ वो देखिए। देखिए इधर की साइड मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ फ्रीक्वेंसी को, that is frequency, जिस भी टर्म में आप दिखाना चाहो, एंगुलर फ्रीक्वेंसी या नेचुरल फ्रीक्वेंसी, फॉर्मूला आपने याद रखना है। और angular frequency is equal to one upon under the root of L C and natural frequency is one upon two pi under the root of L C. Okay, तो अब देखिए यहाँ पर ये फ्रीक्वेंसी इधर की साइड आपके पास और ये आपके पास इधर की साइड करंट है। तो अब क्या होगा, जैसे यहाँ पर जो हम बात कर रहे हैं सीरीज Resonance Circuit की, इस सर्किट की जो भी फ्रीक्वेंसी है, जितना भी आपने इंडक्टेंस यहाँ पर आपने यूज कर रखा है, इंडक्टर का कैपेसिटेंस जितना भी है कैपेसिटर का, उसके अकॉर्डिंग जो भी इसकी नेचुरल फ्रीक्वेंसी है, मान लीजिए फॉर एग्जांपल इसकी नेचुरल फ्रीक्वेंसी जो है सर्किट की वो ट्वेंटी हर्ट्ज है, तो ट्वेंटी हर्ट्ज के ऊपर, ट्वेंटी हर्ट्ज के ऊपर आपको मैक्सिमम वैल्यू देखने को मिलेगी करंट की। उससे कम फ्रीक्वेंसी अगर है, एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी अगर उससे कम है नेचुरल फ्रीक्वेंसी से, या उससे ज़्यादा भी है, तब भी आपको करंट की वैल्यू मैक्सिमम वैल्यू से कम देखने को मिलेगी। तो देखिए कैसे दिखा सकता हूँ मैं उसको। ये मान लीजिए आपके पास मैं दिखा रहा हूँ, दोनों का ही दिखाऊंगा, मैक्सिमम वैल्यू ऑफ करंट के लिए भी और वेरिएशन ऑफ इंपीडेंस, दोनों का ही क्या इफेक्ट होगा वो देखिए। तो देखिए ये मैंने दिखाई आपके पास कुछ इस टाइप से, ये है आपके पास, मान लीजिए वही ये आपके पास मैक्सिमम वैल्यू ऑफ करंट यहाँ पर, जिस ये मैंने दिखाई रेजिस्टेंस फॉर हंड्रेड ओम, जिस टाइम पे आपके पास रेजिस्टर का रेजिस्टेंस हंड्रेड ओम है, उस टाइम पे यहाँ पर आपको ये मैक्सिमम वैल्यू देखने को मिली करंट की, किसके ऊपर, जिस टाइम पे नेचुरल फ्रीक्वेंसी जो थी सोर्स की, नेचुरल फ्रीक्वेंसी जो थी सोर्स की वो आपकी एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी के इक्वल थी, या हमका एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी जो थी वो नेचुरल फ्रीक्वेंसी के इक्वल थी, या मैं सीधा सीधा कहूँ जब वहाँ पर आपने रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी अप्लाई की एक्सटर्नल, तो वहाँ पर आपको ये मैक्सिमम वैल्यू देखने को मिली। ओके, किस टाइम पे, जब रेजिस्टेंस है आपके पास हंड्रेड ओम, रेजिस्टर का रेजिस्टेंस। इफेक्ट देखिए, इफेक्ट देखिए, I naught is equal to V naught by Z. तो अब रेजोनेंस जब फिनोमेना होता है तो जेड सीधा सीधा किसके इक्वल होता है, आर के इक्वल होता है। Z is equal to R square plus under the root of X L minus X C the whole square.
तो ये तो आपके पास एक्सी तो एक्सएल के इक्वल हो जाता है सीधा सीधा, तो ये हमारे पास सीधा सीधा ये बचता है। तो अब जितना आर जितना कम होगा, आर जितना कम होगा करंट उतना ही ज़्यादा होगा, आर जितना ज़्यादा होगा करंट उतना ही कम होगा। अब ये तो बात ठीक है, इस टाइम पे आपको नेचुरल फ्रीक्वेंसी के ऊपर आपको मैक्सिमम वैल्यू देखने को मिल गई, लेकिन अगर आप इस रेजिस्टेंस को और कम कर देते हो, इस रेजिस्टर के रेजिस्टेंस को और कम कर देते हो, तो आपको करंट की वैल्यू और मैक्सिमम देखने को मिल सकती है। अगर इसी के लिए मैं दिखाना चाहूँ, यही आपके पास जितनी भी आपके पास नेचुरल फ्रीक्वेंसी थी ट्वेंटी हर्ट्ज, अगर आपने अप्लाई कर रखी है एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी भी ट्वेंटी हर्ट्ज ही, और आप अब आपने यहाँ पर रजिस्टर यूज कर लिया टेन ओम का, टेन ओम का आपने रेजिस्टेंस यूज कर लिया, तो उस टाइम पे आपके पास ग्राफ कुछ ऐसा आएगा। ये हमारे पास ग्राफ आएगा, ये हमारे पास कर्व है किसके लिए, टेन ओम के लिए। जितना रेजिस्टेंस कम से कम, इनका तो रोल ही खत्म हो गया, इनकी वजह से तो हमें जो मिलना था मिल गया। जितना रेजिस्टेंस कम से कम करंट उतना ही मैक्सिमम। तो ये हमारे पास वैल्यू आ जाती है मैक्सिमम वैल्यू ऑफ करंट, ये वाली। अब देखिए ये है आपके पास maximum value of current at resistance ten ohm, इतना आपके पास करंट ज़्यादा हो गया। अब देखिए, अब जरा इसको फ्रीक्वेंसी के टर्म में समझने की कोशिश कीजिए, चाहे आप टेन ओम के लिए देखिए, चाहे हंड्रेड ओम के लिए, आप फिफ्टी ओम के लिए भी ड्रा कर सकते हो। फिफ्टी ओम के लिए यहाँ कहीं आ जाएगी, यहाँ तक मैक्सिमम करंट आपको देखने को मिल जाएगा। तो अब देखिए यहाँ से आप क्या ऑब्जर्व कर रहे हो कि चाहे तो आप इस नेचुरल फ्रीक्वेंसी से कम फ्रीक्वेंसी पे देख लीजिए, चाहे आप हंड्रेड ओम के लिए देख लीजिए, चाहे आप टेन ओम के लिए देख लीजिए, चाहे आप इस नेचुरल फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा फ्रीक्वेंसी के लिए देख लीजिए, चाहे आप टेन ओम के लिए देख लीजिए, चाहे आप हंड्रेड ओम के लिए देख लीजिए। फॉर एग्जांपल मैं इसको नाम दे रहा हूँ ओमेगा वन या न्यू वन, जिसके लिए भी आप नाम देना चाहो। इसको मैं नाम दे रहा हूँ ओमेगा टू या न्यू टू। दोनों ही फ्रीक्वेंसी के लिए, दोनों ही फ्रीक्वेंसी के लिए अगर मैं इस कर्व के लिए देखता हूँ तो ये करंट आ जाएगा, अगर मैं इस कर्व के लिए देखता हूँ तो ये करंट आ जाएगा। दोनों ही फ्रीक्वेंसीज के लिए करंट की वैल्यू आपको मैक्सिमम वैल्यू से कम देखने की मिलेगी। ये मत सोचना कि आपके पास नेचुरल फ्रीक्वेंसी मिल गई, हमें सर्किट की नेचुरल फ्रीक्वेंसी ट्वेंटी हर्ट्ज है, तो आप ये सोचो कि अगर मैं थर्टी हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी अप्लाई कर दूं तो और ज़्यादा करंट देखने को मिलेगा। नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए आपके सामने, ये आपके सामने दिख रहा है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी से कम फ्रीक्वेंसी अप्लाई करोगे तब भी आपको कम करंट देखने को मिलेगा, नेचुरल फ्रीक्वेंसी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी अप्लाई करोगे तब भी आपको कम ही करंट देखने को मिलेगा। सिर्फ और सिर्फ नेचुरल फ्रीक्वेंसी के इक्वल फ्रीक्वेंसी जब आप एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी अप्लाई करोगे तभी आपको मैक्सिमम करंट देखने को मिल सकता है। ओके, यहां तक आया समझ में। अब हम बात करते हैं जो हमारे पास जैसे रेडियो है या टीवी है, उसके अंदर जैसे आप रेडियो जो आप सुन रहे हो या टीवी जो आप देख रहे हो, देखिए जैसे मान लीजिए आप टीवी के अंदर डीडी नेशनल देख रहे हो या डीडी न्यूज़ देख रहे हो या आप एफएम सुन रहे हो, एफएम जो आप सुन रहे हो वो बिग एफएम सुन रहे हो, या आप या आप रेड एफएम सुन रहे हो या आप रेडियो मिर्ची सुन रहे हो, जो भी आप सुन रहे हो या देख रहे हो, जो भी आपके पास चैनल है, चाहे एफएम का है चाहे टीवी का है, उन सब की फ्रीक्वेंसी अलग-अलग होती है। जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी जो है, हर किसी की फ्रीक्वेंसी होती है। मेरी भी फ्रीक्वेंसी है, आपकी फ्रीक्वेंसी है, फ़ोन की फ्रीक्वेंसी है, टीवी की फ्रीक्वेंसी है, और टीवी के अंदर जो चैनल जो चल रहे हैं उन सब की फ्रीक्वेंसी है। हर किसी की अपनी एक फ्रीक्वेंसी होती है। इस सर्किट की भी फ्रीक्वेंसी है। जो अपनी खुद की जो फ्रीक्वेंसी होती है उस फ्रीक्वेंसी को हम नाम देते हैं नेचुरल फ्रीक्वेंसी का। दुनिया में चाहे कोई भी ऑब्जेक्ट है, कोई भी थिंग है, कुछ भी है, उस सब की, उन सब की अपनी एक फ्रीक्वेंसी होती है। उस फ्रीक्वेंसी को हम नाम देते हैं नेचुरल फ्रीक्वेंसी का। तो नेचुरल फ्रीक्वेंसी जो है, जैसे आप मान लीजिए टीवी के अंदर डीडी नेशनल देख रहे हो, जो डीडी नेशनल जो है उसकी जो नेचुरल, उसकी जो फ्रीक्वेंसी जो है, इस सिग्नल यहाँ पर जो आपके पास सिग्नल जो है डीडी नेशनल जो आपको देखने को मिलता है, इसकी जो फ्रीक्वेंसी जो है आपके पास वो one hundred eighty two, sorry, sixty two point two five megahertz होती है। और डीडी न्यूज़ के लिए जो आपके पास नेचुरल फ्रीक्वेंसी होती है वो आपके पास one hundred eighty two point two five megahertz होती है। बिग एफएम, बिग एफएम के लिए जो फ्रीक्वेंसी होती है 92.7 मेगाहर्ट्ज होती है। रेड एफएम के लिए जो फ्रीक्वेंसी होती है वो 93.5 मेगाहर्ट्ज होती है। और रेडियो मिर्ची के लिए जो होती है वो 98.3 मेगाहर्ट्ज होती है। तो ये इन सब की अपनी फ्रीक्वेंसी है, या हम बोल सकते हैं इन सब की नेचुरल फ्रीक्वेंसी है। ओके, तो जो भी आपके पास सर्किट है, टीवी है या रेडियो है, आपका फ़ोन है, उन सब के अंदर Physics के टर्म में जो आपके पास जो मशीन जो है उन सभी के अंदर आपको ये सर्किट मिलेगा। ये सीरीज एलसीआर सर्किट आपको सभी के अंदर मिलता है। टीवी हो चाहे रेडियो हो चाहे फ़ोन हो, कोई भी Physics, जो Physics की टर्म में जो भी मशीन काम कर रही है, जो भी इंस्ट्रूमेंट काम कर रहा है, उसके अंदर ये आपको मिलेगा। वहाँ पर हमें रेजोनेंस फिनोमेना देखने को मिलता है। उसी रेजोनेंस फिनोमेना की वजह से, उसी रेजोनेंस फिनोमेना की वजह से आप फेवरेट, अपने फेवरेट चैनल देख पाते हो टीवी में, या आप एफएम सुन पाते हो। कैसे, ज़रा ध्यान से सुनिए इस चीज़ को। मान लीजिए आपके पास एफएम रेडियो है, मैं रेडियो की बात कर रहा हूँ, फ़ोन के अंदर रेडियो की बात नहीं कर रहा हूँ। जो आपके पास एक्चुअल जो रेडियो होता है, देखा होगा आपने जो एंशिएंट टाइम में यूज होता था, जब आप उसको घुमाते हैं धीरे धीरे, जब आपके पास ऐसे ऐसे घुमा रहे हैं उसको, घुमा रहे हैं घुमा रहे हैं, तो आप जब बीच में सिग्नल नहीं आता तो सर सर की आवाज़ आती है ऐसी। जब सर सिग्नल जब आ जाता है, जो भी जैसे आपने उसको सेट कर दिया, यहाँ पर सेट कर दिया 92.7 मेगाहर्ट्ज़ के ऊपर, वहाँ पर आपको सिग्नल कैच कर जाएगा, जो भी न्यूज़ है या वहाँ पर सॉन्ग आप सुन रहे हो, जो भी सुन रहे हो। फिर थोड़ा और आगे चलोगे 92.7 से लेकर के 93.5 के बीच में आपके पास कोई सिग्नल नहीं आएगा, सर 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 ऐसे आवाज़ कर आती रहती है, कोई सिग्नल नहीं आता। जैसे आप 93.5 मेगाहर्ट्ज़ पे पहुँचते हो, फिर से आपके पास एक नया सिग्नल आ जाता है, उस पर आपको नया मतलब कोई भी सॉन्ग या न्यूज़ जो भी आ रही है, फिर आप फिर आप और आगे चलते हो और आगे चलते हो, अगर बीच में कोई है जहाँ पर आपको कोई चैनल मिलता है तो ठीक है, अदरवाइज आपको 98.3 तक कोई चैनल नहीं मिलेगा। 98.3 पे फिर से आपको चैनल मिल जाता है। ये क्या है, हम वहाँ पे क्या कर रहे हैं, जो आप उसको घुमा रहे हो, उसके अंदर सर्किट लगा होता है, आप उसे घुमा रहे हो, हम फ्रीक्वेंसी को चेंज कर रहे हैं। जब वो हम जो एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी को चेंज कर रहे हैं, जब एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी उन चैनल्स की नेचुरल फ्रीक्वेंसी के इक्वल हो जाती है, उस टाइम पे क्या हो जाता है, resonance have been occur, resonance phenomena हो जाता है। और उस टाइम पे करंट जो है वहाँ पर आपको मैक्सिमम देखने को मिलता है। करंट देखने का क्या मतलब है, वहाँ पर आपके पास सिग्नल की जो फ्रीक्वेंसी है वो आपके पास जो एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी जो है और जो उसकी जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी है जो दोनों मैच हो जाते हैं, और इस टाइम पे आपको जो सिग्नल जो है वो आपको बेटर क्वालिटी का देखने को मिलता है, बेस्ट नॉइस आपको वहाँ पर देखने को मिलती है। इस टाइम इस टाइप से आप अपने फेवरेट चैनल जो है वो देख पाते हैं, सुन पाते हैं। आपके पास जो ये जो अर्थ जो है उन सैटेलाइट्स की वजह से आपके पास वहाँ पर जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की हेल्प से वहाँ पर आपके पास अलग-अलग फ्रीक्वेंसी के जो चैनल्स जो हैं, अलग-अलग फ्रीक्वेंसी के चैनल वहाँ पर आपके आसपास एक टाइप से ये देख लीजिए प्रेजेंट है, आप ये समझ लीजिए। जो आपके पास केबल्स लगी होती है, एंटीनाज लगे होते हैं, डिश टाइप एंटीनाज लगे होते हैं या सिंपल रोड टाइप एंटीना लगे होते हैं, वो क्या करते हैं, सिग्नल को कैच करते हैं। सिग्नल को जो कैच करते हैं वो कैसे कैच करते हैं, जैसे आपने क्या किया, आपने क्या देखना है, डीडी नेशनल देखना है, तो डीडी नेशनल आपके आपने रिमोट से दबाया, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, जो भी आपने प्रेस किया तो वहाँ पर आपके पास डीडी नेशनल देखने को मिल गया। आपने डीडी न्यूज़ देखना है, आपने प्रेस किया दो तीन चार उस रिमोट से, आपको डीडी न्यूज़ देखने को मिल गया। या आपको अनदर कोई आपको फेवरेट सीरियल का चैनल देखना है, गेम का चैनल देखना है, आपने वहाँ से प्रेस किया twenty five, twenty eight, hundred, जो भी आपने प्रेस किया वो चैनल वहाँ पे आ गया। हम उससे कर क्या रहे हैं, रिमोट से हम क्या कर रहे हैं, एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी चेंज कर रहे हैं। जो आपके पास टीवी है, टीवी के अंदर उन सबकी, उन सभी चैनल्स की अपनी खुद की फ्रीक्वेंसी है, जिसको हम नाम देते हैं नेचुरल फ्रीक्वेंसी का। हम उस रिमोट से क्या कर रहे हैं, फ्रीक्वेंसी चेंज कर रहे हैं। जब वो फ्रीक्वेंसी उन, उन चैनल्स की, जो भी आपके पास चैनल है उस चैनल की नेचुरल फ्रीक्वेंसी के इक्वल हो जाती है, वही चैनल वहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है टीवी के अंदर। जैसे मान लीजिए अगर इसको समझना चाहते हो आप, यहाँ पर ये आपके पास जो A C सोर्स था इसको थोड़े टाइम के लिए हटा करके मैं इसको इस एलसीआर सर्किट को मैंने बताया आपके पास कोई भी आपके पास टीवी है जो भी है सभी के अंदर जो Physics के ऊपर जो भी बेस इंस्ट्रूमेंट है उसके अंदर आपको ये सर्किट देखने को मिलता है। यहाँ पर आपके पास क्या है, मान लीजिए ये एंटीना से कनेक्ट है, ये आपके पास यहाँ पर एंटीना से कनेक्ट है।
ओके, तो एंटीना, एंटीना का क्या काम है? जो एंटीना मतलब डिश केबल टाइप जो भी आपके पास है, उसका क्या काम है? सिग्नल को कैच करना होता है। वो तो सभी सिग्नल को कैच कर सकता है, अलग-अलग फ्रीक्वेंसी, ये सारे सिग्नल कैच कर सकता है वो। अब हम देखना चाहते हैं डीडी नेशनल, डीडी न्यूज़, तो उन सब की फ्रीक्वेंसी अपनी खुद की नेचुरल फ्रीक्वेंसी अलग-अलग है। तो उस रिमोट से हम क्या करते हैं, फ्रीक्वेंसी चेंज करते हैं। जिस भी फ्रीक्वेंसी आपने रिमोट प्रेस किया, वो, वो आप प्रेस करते हो, डीडी नेशनल के लिए प्रेस करते हो, तो ये वाली फ्रीक्वेंसी जो उस की जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी जो है, एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी जो है, वो दोनों इक्वल हो जाती है। उस टाइम पे आपको ये चैनल देखने को मिल जाता है। ये आप ये वाला प्रेस करते हो तो नेचुरल फ्रीक्वेंसी इसकी और एक्सटर्नल फ्रीक्वेंसी जो है वो दोनों मैच कर जाती है। वही सिग्नल जो है वो यहाँ पे आपको दिखाता है टीवी के अंदर। इस टाइप से आपके जो टीवी जो है उसके अंदर आप डिफरेंट चैनल देख सकते हो with the help of resonance phenomena. ऐसे आप अपने एफएम जो सुनते हो वो भी आप देख सकते हो due to resonance phenomena, series resonance phenomena, series resonance circuit की वजह से। ऐसे ही जब आप मेटल डिटेक्टर मशीन में से पास होते हो, एक तो डिटेक्टिंग मशीन होती है, जैसे आप कई बार आपने देखा होगा एयरपोर्ट वगैरह या रेलवे स्टेशन पे सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं, एक कंप्लीट ऐसे दरवाज़ा सा डोर टाइप बना होता है जिसमें से आप पास होते हो, तो वहाँ पर कैसे पता लग जाता है सिक्योरिटी पर्सन को कि आपके पास कोई मेटल है या नहीं है? ड्यू टू रेजोनेंस। मैंने आपको बताया इस यूनिवर्स के अंदर, इस अर्थ के अंदर हर ऑब्जेक्ट की अपनी खुद की नेचुरल फ्रीक्वेंसी है। आपके पास आयरन है, आपके पास अदर मेटल है, सिल्वर है, जो भी आपके पास है उन सब की फ्रीक्वेंसी अलग-अलग है। जैसे आप उस मेटल डिटेक्टिंग मशीन में से पास होते हो उसके अंदर भी यही है सीरीज एलसीआर सर्किट, तो उन सब की फ्रीक्वेंसी फिक्स है। अगर आपके पास मेटल है, मान लीजिए आयरन है, आयरन मेटल है या सिल्वर है, तो सिल्वर की नेचुरल फ्रीक्वेंसी अलग होती है। वो फ्रीक्वेंसी वो मशीन के अंदर जो आपको दिखा देगा इतनी फ्रीक्वेंसी है, तो वो वहाँ पे पता लग जाएगा कि यहाँ पर इसके पास सिल्वर है या इसके पास आयरन है या इसके पास कौन सी मेटल है, due to this phenomena, resonance phenomena. Her machine के अंदर जो Physics के ऊपर बेस है, हर किसी के अंदर एलसीआर सर्किट प्रेजेंट होता है। ओके, सेम ऐसे ही आपके पास एनएमआर होती है, न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस फिनोमेना जो होता है उसके अंदर भी आपको रेजोनेंस फिनोमेना देखने को मिलता है। तो ये था आपके पास सीरीज Resonance Circuit के बारे में। अब एक आपके पास होता है पैरेलल Resonance Circuit, जो मैंने आपको बताया, जिस फ्रीक्वेंसी के ऊपर आपको मैक्सिमम वैल्यू देखने को मिलती है करंट की, उसी फ्रीक्वेंसी के ऊपर आपको मिनिमम वैल्यू देखने को मिल सकती है करंट की, किसके अंदर, पैरेलल के अंदर। जब आप इस इंडक्टर और कैपेसिटर को पैरेलल में लगा दोगे तो वो हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, नेक्स्ट नहीं उससे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम बात करेंगे क्वालिटी फैक्टर के बारे में। तो क्वालिटी फैक्टर के बारे में, शार्पनेस के बारे में। तो अभी हम इससे रिलेटेड एक प्रॉब्लम करते हैं। देखिए देखिए स्टूडेंट्स, प्रॉब्लम क्या आपके पास, a two microfarad capacitor, hundred ohm resistor and eight henry inductor. आपके पास कैपेसिटर है जिसका कैपेसिटेंस कितना है, टू माइक्रोफैराड है, इंडक्टर है उसका इंडक्टेंस कितना है, एट हेनरी, और रेजिस्टर उसका रेजिस्टेंस कितना है, hundred ohm. Are connected in series, series में लगे हुए हैं विद एन A C सोर्स, किसी A C सोर्स के साथ, जिसको हम एक्सटर्नल सोर्स भी नाम दे सकते हैं। What is the frequency of source for which the current drawn in the circuit is maximum. आपको उस फ्रीक्वेंसी की वैल्यू निकालनी है कि इस A C सोर्स की कितनी फ्रीक्वेंसी हो कि आपको सर्किट के अंदर मैक्सिमम करंट देखने को मिले। तो किस फ्रीक्वेंसी के ऊपर देखने को मिलेगा हमें, जिस टाइम पे इस सोर्स की फ्रीक्वेंसी उस सर्किट की जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी है उसके इक्वल हो जाएगी, जिसको हम बोलते हैं रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी। तो रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी आपने फाइंड आउट करनी है। तो रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी हमारे पास क्या होती है, one upon two pi under the root of L by L into C. तो सबसे पहले इसे फाइंड आउट कर ले। तो सबसे पहले एस आई सिस्टम में कन्वर्ट कीजिए, two into ten to power minus six farad, henry okay, ohm okay, value put कीजिए। तो हमारे पास जो रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी की जो वैल्यू आ जाएगी one upon two into three point one four under the root of L. L कितना हमारे पास inductance that is eight henry, C कितना है two into ten to power minus six. तो इसे आप सोल्व करोगे आपके पास जो भी वैल्यू आएगी ये हमारे पास वैल्यू आ जाएगी, ये sixteen four into ten power minus three. तो ये आपके पास अप्रोक्सीमेट, अप्रोक्सीमेटली वैल्यू आ जाएगी thirty nine point eight hertz. Check कर लेना, देख लेना यही आती है कुछ और आती है। ये हमारे पास आ गई वैल्यू नेचुरल रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी की, जिसके ऊपर आपको मैक्सिमम करंट देखने को मिल जाएगा। अब आगे क्या कहता है, if the peak value of E M F of the source is two hundred volt, peak value मतलब maximum value of E M F, तो इसको ई नोट से दिखा दूं, वोल्टेज बोलता तो we note से दिखा देते, that is equal to two hundred volt. Find the maximum current. अब आपको मैक्सिमम करंट निकालना है तो सीरीज एलसीआर सर्किट है, तो मैक्सिमम करंट कब देखने को मिलेगा, that is equal to I naught is equal to E naught by Z. जिस टाइम पे जेड आपके पास किसके इक्वल होगा, आर के इक्वल होगा, सिर्फ और सिर्फ रेजिस्टेंस ऑफ the resistor के इक्वल होगा, तो मैक्सिमम करंट देखने को मिलेगा। तो वहां पर आपको मैक्सिमम करंट कितना देखने को मिल जाएगा, ई नोट बाई are. तो हमारे पास कितना है ई नोट आपके पास, that is maximum value of E M F two hundred, और आर आपके पास कितना है, resistance of the resistor is hundred. तो ये आपके पास कितना हो गया, टू एम्पियर। तो सर्किट में मैक्सिमम करंट जो फ्लो करेगा कितना फ्लो करेगा, टू एम्पियर। नेक्स्ट देखिए, मैक्सिमम करंट निकालना है इंडक्टिव रिएक्टेंस और कैपेसिटिव रिएक्टेंस। तो जिस टाइम पे हमें रेजोनेंस फिनोमेना देखने को मिलता है, अब इस सर्किट के अंदर हमें रेजोनेंस फिनोमेना देखने को मिल रहा है, तो रेजोनेंस फिनोमेना जब हमें देखने को मिलता है तो एक्सएल और एक्सी बोथ आर इक्वल, दोनों इक्वल होते हैं। तो एक वैल्यू फाइंड आउट कर लीजिए, चाहे इस फॉर्मूले से निकाल लीजिए XL is equal to M omega L, चाहे इस फॉर्मूले से निकाल लीजिए X is equal to one by omega C, दोनों वैल्यू इक्वल ही आएगी। अगर यहाँ पर रेजोनेंस फिनोमेना हो रहा है तो दोनों वैल्यू इक्वल आएगी, और इसमें हो रहा है रेजोनेंस फिनोमेना उसने कहा है, तो कोई भी वैल्यू निकाल लीजिए, यहाँ से आप इसे सोल्व करोगे टू पाई न्यू एल, तो न्यू आपके पास आ गई, फ्रीक्वेंसी आपने फाइंड आउट कर ली।
ये जो फ्रीक्वेंसी है ये आपके पास नेचुरल फ्रीक्वेंसी होती है, यही फ्रीक्वेंसी आपने एक्सटर्नली अप्लाई की है, एक्सटर्नल सोर्स की फ्रीक्वेंसी है जिस टाइम पे आपके पास रेजोनेंस फिनोमेना देखने को मिला है। तो यहाँ पर आपके पास वैल्यू पुट करके सोल्व कीजिए, तो ये हमारे पास जो वैल्यू जो आएगी XL is equal to two pi three point one four nu thirty nine point eight L, L कितना हमारे पास एट। चाहे इस फॉर्मूले से निकाल लीजिए चाहे इस फॉर्मूले से निकाल लीजिए, दोनों वैल्यू सेम ही आएगी, आप चेक कर सकते हो। तो ये हमारे पास जो वैल्यू जो आएगी अप्रोक्सीमेटली आ जाएगी टू थाउजेंड ओम। चेक कर लीजिए, यही आती है, कुछ और आती है। एक्सएल की भी यही, एक्सी की भी यही, दोनों यही आती है। चेक करना चाहो कर सकते हो। नेक्स्ट पूछता आपसे total impedance and peak value of current. तो पीक वैल्यू ऑफ करंट तो आपके पास यही होगी टू एम्पियर, और टोटल इंपीडेंस, टोटल इंपीडेंस कितना होगा in case of resonance, resonance phenomena पे जो आपके पास जो जेड जो है, जो एक्चुअल फॉर्मूला है that is equal to R square plus XL minus XC the whole square. अब आपके पास एक्सएल और एक्सी दोनों इक्वल आए हैं, चेक कर लेना, इससे भी निकाल लेना, एक्सएल और एक्सी दोनों इक्वल आएंगे, देख लेना आप, दोनों इक्वल आए हैं तो ये जीरो हो गया, तो जेड सीधा सीधा किसके इक्वल हो जाएगा, रेजिस्टेंस ऑफ द रेजिस्टर, जो आपके पास कितना है हंड्रेड ओम। तो इंपीडेंस कितना है सर्किट का, हंड्रेड ओम है। ओके, अब आगे क्या कह रहा है, what is the phase relation between the inductor and capacitor. ये पीछे वाले वीडियो का केस आ गया। फेज रिलेशन बताना इंडक्टर और रेजिस्टर में वोल्टेज के लिए। तो आपके पास क्या फेज रिलेशन होता है वोल्टेज में इंडक्टर और रेजिस्टर के लिए, नाइन्टी डिग्री का फेज डिफरेंस होता है। तो वहाँ पर आपके पास जैसे बनाना चाहो आप बना लीजिए, जो हमने फेज डिफरेंस की हेल्प से, फेजर डायग्राम की हेल्प से किया था। इधर के साइड we are, इधर के साइड वी एल, इधर के साइड वी सी। तो वोल्टेज का जो आपके पास फेज डिफरेंस जो है इंडक्टर, इंडक्टर और रेजिस्टर के लिए नाइन्टी डिग्री का। नेक्स्ट पार्ट में पूछता है also give the phase relation between voltage across inductor और कैपेसिटर। इंडक्टर और कैपेसिटर के लिए वोल्टेज के लिए फेज डिफरेंस कितना है, तो उसके लिए नाइन्टी डिग्री नहीं होता है। जरा ध्यान से देखिए, रेजिस्टर और इंडक्टर के लिए नाइन्टी डिग्री, रेजिस्टर और कैपेसिटर के लिए नाइन्टी डिग्री, इनमें फेज डिफरेंस फेज जो है वो नाइन्टी का होता है। But in case of inductor और कैपेसिटर देखिए टोटल कितना हो गया, one eighty degree, ninety plus ninety one eighty degree. तो इंडक्टर और कैपेसिटर के लिए कितना होता है वोल्टेज के लिए वन एट्टी डिग्री। ओके, आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे क्वालिटी फैक्टर के बारे में। Thank you.